Hello students, my name is Lalit Jain. I am mathematics faculty in Resonance Institute. Uh, in previous lecture we uh, हमने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री को ख़त्म किया था कि what is a coordinate geometry और उसके अंदर हमने पॉइंट्स को प्लॉट करना देखा था, ज्योमेट्रिकल फिगर्स को हम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में यानी ग्राफ पेपर पर हमने पॉइंट्स को रिप्रेजेंट करना सीखा था। अब अ, अगर मैं बात करूँ ज्योमेट्रिकल फिगर्स की तो ज्योमेट्रिकल के अंदर केवल पॉइंट तो पॉसिबल है नहीं, उसके अंदर लाइंस भी होती है, पैराबोला भी होता है, बहुत सारे फिगर्स होते हैं। तो अगर मैं स्ट्रेट लाइन की बात करूँ तो लाइन को किस तरह से ग्राफ के ऊपर रिप्रेजेंट किया जाता है, आ, किस इक्वेशन का ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन होगा, इस तरह की चीज़ें हम वापस से ग्राफ के अंदर इंक्लूड कर रहे हैं। यहाँ पर हम चैप्टर का नाम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री तो नहीं बोल रहे हैं, लेकिन LINEAR EQUATION बोल रहे हैं। LINEAR EQUATION वैसे आपने सेवन्थ एट्थ के अंदर पढ़ी हुई है, लेकिन वो सिर्फ वन वेरिएबल में पढ़ी हुई है, जहाँ पर हम सिर्फ LINEAR EQUATION को सॉल्व करते थे, उसका ग्राफ नहीं बनाते, उसको रिप्रेजेंट नहीं करते थे ग्राफ पेपर पर। लेकिन इस बार जो नाइन्थ क्लास के अंदर हमें, अ, जो LINEAR EQUATION पढ़नी है वो वन वेरिएबल नहीं पढ़नी, वो हमें पढ़नी है टू वेरिएबल में, कि LINEAR EQUATION क्या होती है इन टू वेरिएबल्स, उसको किस तरह से उसके सॉल्यूशंस निकाले जाते हैं, उसमें, अ, कितने सॉल्यूशंस होते हैं, उसकी इक्वेशन क्या होती है, उसका ग्राफ किस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है, वो सारी चीज़ें हम इस चैप्टर के अंदर स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले मैं आता हूँ what is an equation. Equation क्या होती है? इक्वेशन एक ऐसा स्टेटमेंट होता है जिसके अंदर, अ, स्टेटमेंट, अ, ऐसा स्टेटमेंट जिसके अंदर हम x की यानी वेरिएबल की, अ, वन या टू या थ्री कुछ इन्फिनिट नंबर ऑफ वैल्यूज उसको सेटिस्फाई करनी चाहिए। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि स्टेटमेंट ऐसा जो x की सारी वैल्यू को सेटिस्फाई करे, नहीं तो वो आइडेंटिटी बन जाएगी। लेकिन अगर मैं इक्वेशन की बात कर रहा हूँ तो इक्वेशन का मतलब ये हुआ कि, अ, x की कुछ वैल्यूज, x की एक वैल्यू भी हो सकती है, x की दो वैल्यू भी हो सकती है, वो क्या करनी चाहिए, उसको सेटिस्फाई करना चाहिए स्टेटमेंट को। जैसे अगर मैं बोलूँ two x minus four equal to four, अगर मैं two x minus four equal to four रख रहा हूँ तो x की सिर्फ एक वैल्यू होगी जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगी, एंड that is फोर। अगर मैं x equal to four put कर रहा हूँ, two into four eight, eight minus four equal to four, जो कि हमें फोर मिल रहा है। लेकिन इसकी x की डिफरेंट वैल्यूज जैसे थ्री वन टू, ये सब वैल्यूज को सेटिस्फाई नहीं करी, तो इस तरह के टर्म्स को हम क्या बोलते हैं, इक्वेशन। अब जो इक्वेशन होती है उसके बीच में एक तो इक्वल टू का साइन होता है और उसके दो पार्ट्स होते हैं, एक लेफ्ट हैंड साइड पार्ट और एक राइट हैंड साइड पार्ट। दूसरी चीज, इक्वेशन के अंदर कुछ कांस्टेंट टर्म्स होते हैं, कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशंस होते हैं और कुछ वेरिएबल्स होते हैं। Variables, constant terms and mathematical operations with equal to. अब अगर मैं बात कर रहा हूँ LINEAR EQUATION की, तो LINEAR EQUATION का मतलब क्या हुआ, ऐसी इक्वेशन जिसकी डिग्री कितनी हो, वन। ऐसी इक्वेशन जिसकी डिग्री वन हो, डिग्री का मतलब वेरिएबल की हाईएस्ट पावर। जैसे अगर मैं बात कर रहा हूँ two x square plus five equal to zero, या मैं अगर बात करूं two x plus five equal to zero, और एक मैं बात कर रहा हूं three x cube plus x square plus y plus two equal to zero. ये सारी की सारी वैसे तो इक्वेशंस है, लेकिन हमें कौन सी इक्वेशन पढ़नी है वो डिपेंड करेगा कि जिसकी डिग्री कितनी हो, वन। डिग्री का मतलब वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी होनी चाहिए, वन। यहाँ पर वेरिएबल कौन है, एक्स, तो यहाँ पर एक्स की मैक्सिमम पावर टू है, इसका मतलब इसकी डिग्री कितनी हो गई, टू। तो ये LINEAR EQUATION नहीं है, इसका मतलब ये हमें स्टडी नहीं करनी। यहाँ पर वेरिएबल है सिर्फ एक्स, एक्स की मैक्सिमम पावर है वन, एक्स की मैक्सिमम पावर वन है तो इसका मतलब इसकी डिग्री कितनी हो गई, वन, इसलिए ये वाली इक्वेशन हमें यहाँ पर स्टडी करनी है। सेकंड, अगर मैं थर्ड इक्वेशन की बात करूं तो इसकी डिग्री कितनी हो रही है, थ्री, मतलब एक्स के मैक्सिमम पावर थ्री, इसका मतलब ये वाली इक्वेशन भी हमें यहाँ पे नहीं पढ़नी, हमें सिर्फ LINEAR EQUATION पढ़नी है। और LINEAR EQUATION का मतलब क्या हुआ, ऐसी इक्वेशन जिसकी डिग्री कितनी हो, वन। डिग्री का मतलब highest power of the variable. अगर मैं इसके कुछ एग्जाम्पल्स की बात करूं तो like that, two x plus five equal to zero, x plus two y plus three equal to zero, two x minus three y plus five z equal to zero. इस तरह के इक्वेशंस की हमें यहाँ पर स्टडी करनी है। जैसे अगर मैं फर्स्ट इक्वेशन की बात करूँ तो ये वन वेरिएबल है, यहाँ पर सिर्फ एक वेरिएबल है एक्स और उसकी मैक्सिमम पावर भी कितनी है, वन। सेकंड इक्वेशन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ एक्स और वाई दो वेरिएबल्स है, लेकिन दोनों की पावर वन वन है, इसका मतलब डिग्री हम इसकी भी कितनी है, वन। यहाँ पर तीन वेरिएबल्स एक्स वाई जेड है, लेकिन तीनों की पावर वन वन है, इसका मतलब इसकी डिग्री भी कितनी है, वन। तो ये सारी LINEAR EQUATIONS है। अब इनको क्लासीफाई किया जाता है according to number of variables. जैसे अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसके अंदर एक वेरिएबल है, अगर मैं सेकंड इक्वेशन की बात करूँ तो दो वेरिएबल है, और थर्ड की बात करूँ तो तीन वेरिएबल है। मतलब हमने LINEAR EQUATIONS को कैटेगराइज किया according to number of variables. According to number of variables there are, uh, मतलब कुछ भी हो सकती है। अगर वन वेरिएबल है तो LINEAR EQUATION in one variable, two variables है तो LINEAR EQUATION in two variable, three variables है तो LINEAR EQUATION in three variable. तो हम कुछ स्टैंडर्ड्स ले लेते हैं कि LINEAR EQUATION in one variable, LINEAR EQUATION in two variable, और इसी तरह से आगे भी चलोगे LINEAR EQUATION in three variable. लेकिन जो हमारे सिलेबस में नाइन्थ के सिलेबस में वो सिर्फ टू वेरिएबल्स है। वन वेरिएबल्स को हम सेवन्थ एंड एट्थ क्लास में स्टडी करके आए हुए हैं कि LINEAR EQUATION in one variable क्या होती है, किस तरह से उसके इक्वेशंस को सॉल्व किया जाता है। लेकिन LINEAR EQUATION in two variables को हमें इस नाइन्थ क्लास के अंदर सॉल्व करना है। पहली चीज़ तो मैं इनके दोनों को डिफरे-, अ, क्लासीफाई करना चाहता हूँ कि दोनों में डिफरेंस क्या है। LINEAR EQUATION in one variable का मतलब है ऐसी LINEAR EQUATION जिसमें सिर्फ एक वेरिएबल हो। जैसे अगर मैं बात करूँ x plus five equal to zero, यहाँ पर पहली चीज़ तो क्या है, LINEAR EQUATION है, यस, क्योंकि इसमें वेरिएबल एक्स है और इसकी मैक्सिमम पावर वन है, और ये LINEAR EQUATION है क्यों, If capital A equal to zero, अगर सपोज x का कोफिशिएंट a जीरो हो जाता है तो इक्वेशन किसमें कन्वर्ट हो गई, b y plus c equal to zero में। इसका मतलब यहाँ से वेरिएबल x हट चुका है तो ये किसमें कन्वर्ट हो गई है, वन वेरिएबल में। यानी ये जो LINEAR EQUATION टू वेरिएबल्स थी वो किसमें कन्वर्ट हो गई है, वन वेरिएबल में। हम आ, अ, अगर मैं LINEAR EQUATION की बात करूँ तो इसका ग्राफ आता है एक स्ट्रेट लाइन, तो, अ, स्ट्रेट ग्राफ को हम बाद में देखेंगे, लेकिन हम थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ कि इसका ग्राफ किस तरह का होगा। इसकी, इसका ग्राफ होगा एक स्ट्रेट लाइन, ऐसी स्ट्रेट लाइन जो कि क्या होगी, पैरेलल टू एक्स एक्सिस। ये हम ग्राफ जब स्टडी करेंगे तो ये चीज़ तब क्लियर हो जाएगी कि इसका ग्राफ एक्स एक्सिस के पैरेलल क्यों आता है। सेकंड, अगर मैं बात करूँ केस नंबर टू की, अगर कोफिशिएंट बी जीरो हो जाए, अगर y का कोफिशिएंट बी जीरो हो जाए तो इक्वेशन किस में कन्वर्ट हो जाएगी, a x plus c equal to zero में। मतलब वापस से जो टू वेरिएबल्स वाली इक्वेशन थी वो वन वेरिएबल में कन्वर्ट हो गई है, जहां पर y का कोफिशिएंट जीरो है लेकिन x का कोफिशिएंट जीरो नहीं है। और इस बार जो इस लाइन का ग्राफ होगा वो होगा स्ट्रेट लाइन, लेकिन इस बार जो लाइन होगी वो आएगी पैरेलल टू y एक्सिस। पहले x एक्सिस थी और अब y एक्सिस है। केस नंबर थ्री, अगर मैं कांस्टेंट टर्म c को जीरो के इक्वल कर देता हूं तो इक्वेशन क्या बनेगी, a x plus b y equal to zero. और जब ये इक्वेशन बनेगी तो इसका जो ग्राफ होगा वो एक लाइन होगी, स्ट्रेट लाइन, जो कि होरिजन से पास होगी, यानी पासेस थ्रू होरिजन। और एक लास्ट बचा हुआ है कि case number four, if a equal to zero, b equal to zero and c equal to zero, तो ये जो हमारी LINEAR EQUATION है वो एक आइडेंटिटी में कन्वर्ट हो जाती है। आइडेंटिटी का मतलब x और y की सारी की सारी वैल्यूज क्या करेगी, इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगी। तो यहाँ पर हम इसको क्या बोल देते हैं कि ये एक आइडेंटिटी में कन्वर्ट हो जाती है। ओके, हाँ, ये हमने इसको, अ, कोफिशिएंट्स के साथ इसका कंपैरिजन देखा है। अब हम आते हैं इसकी इसके कुछ प्रैक्टिकल एग्जांपल्स पर आते हैं कि जैसे अगर मैं आपको कोई इक्वेशन दे दूं तो उसको किस तरह से सॉल्व किया जाता है, उसका कुछ ग्राफ किस तरह से होता है, उस पर आते हैं। Okay, topic is solution of linear equation.
Solution of LINEAR EQUATION. जैसे अगर मैं प्रैक्टिकली एक एग्जांपल की बात करूं, two x plus four equal to zero, ये वन वेरिएबल में इक्वेशन है, तो यहाँ पर डेफिनेटली x की एक वैल्यू ऐसी होगी जो कि इस इक्वेशन को क्या कर रही होगी, सेटिस्फाई। यहाँ पर अगर मैं x equal to minus two put करूँगा तो डेफिनेटली ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, जीरो में, और हमारे इक्वेशन को सेटिस्फाई कर जाएगा। लेकिन अब हम यहाँ पर वन वेरिएबल तो स्टडी नहीं कर रहे, हम यहाँ पर स्टडी कर रहे हैं टू वेरिएबल्स की। तो जैसे अगर मैं एक एग्जाम्पल की बात करूँ, x plus two y equal to five, suppose मैंने एक एग्जाम्पल लिया x plus two y equal to five, तो यहाँ पर अगर मैं x और y की वैल्यूज की बात करूंगा और अगर LINEAR EQUATION टू वेरिएबल्स में तो उसके इनफाइनाइट सॉल्यूशंस पॉसिबल है। यहाँ पर एक इक्वेशन के इनफाइनाइट, जैसे कि अगर मैं बात करूं, अगर मैं x equal to zero and y equal to five by two put कर रहा हूँ तो zero plus two into five by two five मिल जाएगा, यानी एक इक्वेशन, एक इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है। अगर मैं x इक्वल टू वन और y equal to two put कर रहा हूं तो भी ये क्या कर रहा है, इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है। अगर मैं x equal to three y equal to one put कर रहा हूं तो भी ये क्या कर रहा है, इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है। अगर मैं x equal to five y equal to zero put करूंगा तो भी ये क्या करेगा, इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। तो मैं इस प्रैक्टिकली इस इक्वेशन से क्या बोल सकता हूं कि इस equation x plus two y equal to five के कितने सॉल्यूशंस पॉसिबल है, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस पॉसिबल है। मतलब अगर मैं आपको सिर्फ एक इक्वेशन देता हूँ, LINEAR EQUATION in two variable की फॉर्म की इक्वेशन, अगर एक इक्वेशन देता हूँ तो उसके इनफाइनाइट सॉल्यूशंस पॉसिबल है। हम वहां पर x और y की यूनिक वैल्यूज डिफाइन नहीं कर सकते। ओके, तो अगर मैं आपको बोलूं कि मुझे x और y की यूनिक वैल्यूज चाहिए तो मिनिमम आपको कितनी इक्वेशंस की जरूरत है। तो अगर मैं आपको बोल रहा हूँ टू वेरिएबल्स है, तो अगर टू वेरिएबल्स है तो आप, अगर मैं आपको टू इक्वेशंस दे देता हूँ, सपोज ये एक इक्वेशन और दे दी, एक इक्वेशन ये थी, दूसरी इक्वेशन ये, तो फिर मैं यहाँ से x और y की यूनिक वैल्यूज डिफाइन कर सकता हूँ, अदरवाइज नहीं कर सकता। मतलब मुझे x और y की यूनिक वैल्यूज निकालने के लिए मिनिमम दो इक्वेशंस की जरूरत है। दो इक्वेशंस अगर मेरे पास है तो मैं x और y की यूनिक वैल्यूज निकाल सकता हूँ, अदरवाइज नहीं निकाल सकता। अगर मेरे पास तीन वेरिएबल्स है तो LINEAR EQUATION भी कितनी होनी चाहिए, तीन। जितने हमारे पास वेरिएबल्स होते हैं मिनिमम कम से कम अगर हमारे पास उतनी इक्वेशंस है तो मैं यूनिकली x और y डिफाइन कर सकता हूँ, अदर नहीं कर सकता। ओके, लेकिन अगर मैं आपको एक ही इक्वेशन देता हूँ तो उसके इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होंगे। अगर इनफाइनाइट सॉल्यूशंस में है तो मैं उन सॉल्यूशंस को किस तरह से कैलकुलेट करूं, ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन होता है कि find, uh, four solutions of this equation, find three solutions of this equation. किस तरह से हम इक्वेशंस के सॉल्यूशन फाइंड करते हैं वो क्वेश्चन देखते हैं। Question is find Four solution of the equation two x minus three y equal to six. हमें इस इक्वेशन के चार सॉल्यूशंस फाइंड करने हैं। वैसे तो मुझे पता है कि LINEAR EQUATION IN TWO VARIABLE की अगर एक इक्वेशन दी जाती है तो उसके इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होते हैं। यहाँ पर हमें उस इनफाइनाइट में से चार सॉल्यूशंस निकालने होते हैं। तो हमारा मेथड क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा। हमारी इक्वेशन थी two x minus three y equal to six. हमें क्या करना होता है कि एल एच एस की तरफ किसी भी एक वेरिएबल को रखते हैं और दूसरे वेरिएबल को आर एच एस में लेके जाते हैं। मतलब किसी एक वेरिएबल की वैल्यू को दूसरे वेरिएबल के टर्म्स में निकाला जाता है। जैसे अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो क्या मैं two x equal to three y plus six लिख सकता हूँ, और अगर मैं एक्स की बात करूँ तो वो क्या मिलेगा, three y plus six upon two. यानी मैंने क्या कर दिया, किसी एक वेरिएबल एक्स को दूसरे वेरिएबल वाई के टर्म में लेकर आ गया। अब हमारा काम ये होता है कि हम y के यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज पुट करते जाए, उसके रेस्पेक्ट में हमें डिफरेंट डिफरेंट x मिलता जाएगा। Y अगर मैं कुछ वैल्यू पुट करूंगा उसके रेस्पेक्ट में x मिलेगा। तो जितने सॉल्यूशंस हमें चाहिए उतनी ही डिफरेंट डिफरेंट y के वैल्यूज पुट करते जाओ, अपने आप ही क्या होगा, x के डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज मिलती जाएगी। जैसे सपोज मैं यहाँ पर पुट कर रहा हूँ, put y equal to zero, जैसे ही y equal to zero put करूंगा x इक्वल टू क्या दे देगा, सिक्स अपॉन टू यानी थ्री। तो फर्स्ट सॉल्यूशन हमारा क्या हो गया, थ्री कोमा जीरो। हम x को सबसे पहले लिखते हैं, सेकंड नंबर पर y को लिखते हैं, तो हमारा सॉल्यूशन क्या हो गया, first solution is three comma zero. फिर हमने पुट किया y equal to two, y equal to जैसे ही टू पुट करेंगे x थ्री के साथ में मल्टीप्लाई होगा टू, फिर प्लस सिक्स अपॉन टू दे देगा, थ्री इंटू टू यानी six, six plus six twelve upon two यानी कि सिक्स। तो हमारा सेकंड सॉल्यूशन क्या हो गया, सिक्स कोमा टू। वाई एक तो टू था और उसके रेस्पेक्ट में एक्स कितना आया, सिक्स। अगर मैं तीसरे सॉल्यूशन की बात करूं तो इस बार कुछ और वैल्यू पुट कर देते हैं y की, सपोज माइनस टू पुट कर देते हैं, y इक्वल टू कितना, माइनस टू। आप अपनी मर्जी से कुछ भी वैल्यूज पुट कर सकते हैं, कुछ प्लस में कुछ माइनस में, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो हम x इक्वल टू वैल्यू कितनी होगी, three into minus two plus six upon two, minus six plus six कितना दे देगा, जीरो। यानी तीसरा सॉल्यूशन कितना होगा, जीरो कोमा माइनस टू। अगर मुझे एक और सॉल्यूशन चाहिए तो इस बार मैं पुट कर रहा हूँ y equal to plus one, plus one भी पुट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अगर जैसे ही वन पुट करेंगे x इक्वल टू कितना हो जाएगा, three plus six upon two यानी कि नाइन अपॉन टू। तो हमारा जो फोर्थ सॉल्यूशन होगा वो क्या होगा, nine by two comma one. तो हमारे चार solution is x equal to three पर y zero, x equal to six पर y two, x equal to zero पर y minus two and x equal to nine by two and y equal to one. इस तरह से हम LINEAR EQUATION के सॉल्यूशंस निकालते हैं। हमें यहाँ पर चार सॉल्यूशंस निकालने थे, इसलिए हमने y की चार वैल्यूज पुट करी, उसके रेस्पेक्ट में x मिल गया। अगर मुझे पाँच सॉल्यूशन निकालने होते तो एक और वैल्यू अपनी मर्जी से पुट कर देता, उसके रेस्पेक्ट में फिर से x मिल जाता। तो इस तरह से हम LINEAR EQUATION को सॉल्व करते हैं। सेकंड क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन है आपके पास, find three solutions of equation, find three solution of equation two x minus one equal to two. हमें टू एक्स माइनस वाई के two x minus y equal to two के तीन सॉल्यूशंस फाइंड करने हैं। हमारा target वही है, किसी भी एक वेरिएबल को दूसरे वेरिएबल की टर्म में लिखना। लास्ट, लास्ट क्वेश्चन में हमने x को y की टर्म में लिखा था, इस बार मैं चाहता हूँ कि y को x की टर्म में लिखूं। तो मैं इस इक्वेशन को two x minus y equal to two को अगर y को इस तरफ और टू को इस तरफ लेकर जाऊं तो क्या होगा, टू तो हो जाएगा नेगेटिव का और y हो जाएगा पॉजिटिव का। यानी मैं क्या लिख सकता हूँ, y equal to two x minus two. अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर x की डिफरेंट वैल्यूज पुट करेंगे, y उसके रेस्पेक्ट में मिल जाएगा। सपोज मैं सबसे पहले पुट कर रहा हूँ put x equal to zero. जैसे ही मैं x equal to zero इस इक्वेशन में पुट करूंगा, इक्वेशन क्या दे देगी, y equal to minus two. यानी कि फर्स्ट सॉल्यूशन है जीरो कॉमा माइनस टू। हम x को फर्स्ट में लिखते हैं, y को सेकंड नंबर पर। उसके बाद मैं पुट कर रहा हूँ put x equal to one. आप अपनी मर्जी से कोई भी वैल्यूज पुट कर सकते हैं। x equal to जैसे ही वन पुट करूंगा, y is two into one minus two, यानी टू माइनस टू कितना, जीरो। यानी second solution is one comma zero. और इस बार मैं पुट कर रहा हूँ put x equal to minus one, तो माइनस वन जैसे यहाँ पर पुट करेंगे, y equal to two into minus one minus two, minus two minus two is equal to minus four, यानी second third solution is minus one comma minus four. आपको तीन सॉल्यूशंस मिल गए। देखो हमारा पैटर्न क्या है, हम इक्वेशन को एक वेरिएबल को दूसरे वेरिएबल की टर्म्स में लेकर आएंगे, एक वेरिएबल की वैल्यू पुट करते हुए चलेंगे और उसके रेस्पेक्ट में दूसरे वेरिएबल की वैल्यू को निकालते हुए चलेंगे। तो हम जितने चाहें उतने सॉल्यूशंस निकाल सकते हैं। और मैंने बताया कि LINEAR EQUATION के एक इक्वेशन के कितने सॉल्यूशंस पॉसिबल है, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन है आपके पास, prove that, Prove that x equal to 2 and y equal to 1 is a solution of equation 3x minus y equal to 5. आपको प्रूव करना है कि x equal to 2 और y equal to 1 क्या है इस गिवन इक्वेशन के सॉल्यूशन से। अगर गिवन इक्वेशन के सॉल्यूशन है तो इस गिवन इक्वेशन में x और y की वैल्यूज को सेटिस्फाई करने चाहिए। मतलब मैं अगर इस इक्वेशन में x और y की वैल्यूज पुट करूं तो इसका LHS पार्ट इसके RHS पार्ट के क्या हो जाना चाहिए, इक्वल हो जाना चाहिए। तो मैं क्या कर रहा हूं, put x equal to 2 and y equal to 1 in left hand side. तो जैसे मैं लेफ्ट हैंड साइड में पुट करूंगा 3 इंटू टू माइनस वन मिलेगा, 6 माइनस वन कितना हो गया 5। और क्या इसका 5 आर एच एस के 5 के इक्वल आ चुका है, राइट हैंड साइड में भी 5 ही था, इसका मतलब लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल हो चुके हैं। इसका मतलब कि ये जो गिवन वैल्यूज थी x और y की वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर दी, मतलब इसके सॉल्यूशन से। So two comma one is a solution of given equation. Next question पर आते हैं। क्वेश्चन है आपके पास, find the value of a, find the value of a if x equal to 2 and y equal to 3 is a solution of equation 2ax minus y equal to 5. अगर x equal to 2 और y equal to 3 इस गिवन इक्वेशंस के सॉल्यूशन है तो a की वैल्यू क्या होगी, a कोई भी कांस्टेंट टर्म है। तो देखो हम क्या कर रहे हैं, x equal to 2 और y equal to 3 अगर सॉल्यूशन है तो इस इक्वेशन को क्या करने चाहिए, सेटिस्फाई करने चाहिए। तो मैं x equal to 2 और y equal to 3 इसमें पुट कर रहा हूँ, put x equal to 2 and y equal to 3। जैसे ही मैं वैल्यू पुट करूंगा टू ए, x की जगह 2, y की जगह 3 इक्वल टू कितना दे देगा 5। ये minus three left hand side से राइट हैंड साइड में जाएगा तो प्लस हो जाएगा, यानी 4 टाइम्स ऑफ है 2 into two equal to three plus five means eight. तो अगर मुझे a की वैल्यू निकालनी है तो मैं क्या करूंगा, 4 से डिवाइड, यानी a इक्वल टू कितना मिल जाएगा 2, यानी a की वैल्यू कितनी आई 2। कब, जब ये दोनों इस इक्वेशन के सॉल्यूशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन है आपके पास, If x equal to minus one and y equal to minus five is a solution of equations, solutions of equations 3x equal to ay plus 7 and y equal to bx plus 7, find a plus b. देखो आपको क्या बोला है इस बार इस क्वेश्चन में कि x equal to minus one और y equal to minus five क्या है, इन दोनों इक्वेशंस के सॉल्यूशन से, मतलब इन दोनों इक्वेशंस को क्या करना चाहिए, सेटिस्फाई करना चाहिए। एक इक्वेशन के अंदर a इंक्लूड है और दूसरी इक्वेशन के अंदर b इंक्लूड है, और हमें जो वैल्यू फाइंड करनी है वो a प्लस बी की वैल्यू फाइंड करनी है। मतलब हमारा पहला target क्या हुआ, a की वैल्यू निकालना and सेकंड target is b की वैल्यू निकालना। तो सबसे पहले मैं यहाँ से a की वैल्यू कैलकुलेट करूंगा और फिर उसके बाद b की वैल्यू कैलकुलेट करूंगा, बाद में दोनों का सम कर दूंगा। अब a कहाँ से मिलेगा और b कहाँ से मिलेगा, a आ रहा है इस इक्वेशन के अंदर और इस इक्वेशन के सॉल्यूशंस क्या है, माइनस वन और माइनस फाइव। इसका मतलब वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करना चाहिए और b के लिए इन दोनों इक्व-, दोनों सॉल्यूशंस को यहाँ पर पुट करा देंगे तो b की वैल्यू मिल जाएगी। तो फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन हम क्या कर रहे हैं, x equal to minus one और y equal to minus five क्या कर रहे हैं, पुट करवा रहे हैं। तो थ्री इंटू एक्स की वैल्यू कितनी है, minus one equal to a into y कितना है, माइनस फाइव प्लस सेवन, ये तो हो जाएगा माइनस थ्री, माइनस फाइव है प्लस सेवन, प्लस सेवन को अगर मैं इस साइड पर लेकर आऊँगा तो नेगेटिव हो जाएगा, यानी minus ten equal to minus five है, माइनस से माइनस कैंसिल और फाइव से टेन टू टाइम्स कैंसिल, तो ए इक्वल टू यहाँ से कितना मिल गया हमें, टू। और सिमिलरली अगर मुझे b की वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो ये दोनों सॉल्यूशंस इस इक्वेशन की भी है, तो इस इक्वेशन को भी क्या करना चाहिए, सेटिस्फाई करना चाहिए। तो इस बार मैं x और y की वैल्यूज को यहाँ पर पुट कर रहा हूँ। Y इक्वल टू था हमारे पास minus five, b into x equal to था हमारे पास माइनस वन प्लस सेवन, यानी minus five equal to minus b plus seven. इस माइनस बी को अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड में लेकर आऊँगा तो प्लस, और माइनस फाइव अगर उधर गया तो plus five equal plus seven equal to कितना हो जाएगा ट्वेल्व, यानी बी की वैल्यू कितनी आ चुकी है ट्वेल्व। हमें फाइंड करना था a plus b, where a is two and b is twelve, यानी ए प्लस बी कितना हो गया फोर्टीन। इस तरह से इक्वेशन को, क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the the parking charges of the parking charges of a car at certain place in Delhi is rupees 50 for first kilometer, for first kilometer and rupees 10 for subsequent kilometers. Write down the equation for, write down the equation for this data, for this data and also find, and also find the charges for, the charges for 8 hours. Question repeat कर रहा हूँ, क्या बोला है कि किस दिल्ली में किसी प्लेस पर कार पार्किंग का जो चार्जेस है वो ये है कि अगर आप फर्स्ट किलोमीटर यानी एक घंटा अगर आप अपनी कार को पार्क करोगे तो आपके फिफ्टी रुपीज़ का चार्जेस होगा, लेकिन उस एक घंटे के बाद बाकी के हार्स के लिए आपका चार्जेस कितना होगा, ओनली टेन रुपीज़ पर किलोमीटर। आपको इस इंफॉर्मेशन यानी इस डेटा को किसी इक्वेशन में कन्वर्ट करना है। इक्वेशन का मतलब अगर मैं उस इक्वेशन में टाइम को पुट करता जाऊं तो उसके रेस्पेक्ट में मुझे, आ, हमारा चार्जेस मिलता जाए। उस इक्वेशन के रूप में इसको रिप्रेजेंट करना है। साथ में मुझे ये भी फाइंड करना है कि अगर मैं अपनी कार को आठ घंटे तक वहां पे पार्क करता हूँ तो उसका कितना चार्जेस लगेगा। तो सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, अ, हमें दो वेरिएबल्स नजर आ रहे हैं, कौन से, एक तो टाइम और दूसरा है चार्जेस, मतलब फेयर कितना हम उसको अमाउंट पे करेंगे और कितने टाइम के लिए हमारी कार पार्क हुई। इसका मतलब ये टू वेरिएबल्स का क्वेश्चन बन रहा है। एक वेरिएबल को हम एक्स मान लेंगे, दूसरे वेरिएबल को हम वाई मान लेंगे और उनके बीच में हमें क्या निकालना है, रिलेशन निकालना है। तो लेट हमने सबसे पहले ये मान लिया कि ले, अ, लेट, अ, टाइम जो है जिसके लिए हमने कार पार्क की है वो टाइम कितना है, एक्स आवर्स। टाइम को हम किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एक्स से, और उसके रेस्पेक्ट में जो चार्जेस हो रहा है यानी जो हम मनी उसको चार्ज दे रहे हैं वो कितनी है, सपोज वाई रुपी। अब तो रिलेशन निकालते हैं। रिलेशन कुछ इस तरीके होगा कि फर्स्ट किलोमीटर के लिए पचास रुपए, एक किलोमीटर के तो हमें कितने देने हैं, पचास रुपए, उसके बाद के जितने भी किलोमीटर्स होंगे उनके मनी कैसे देनी है, दस रुपए के अकॉर्डिंग। तो अगर मैं एक्स आवर्स तक कार पार्क करता हूँ तो फर्स्ट भाई एक्स आवर्स है ना हमारे पास, तो इस एक्स आवर्स को मैं दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूँ, एक तो एक घंटे का अलग और दूसरा एक्स माइनस वन आवर्स का अलग। इस एक घंटे के लिए मुझे पचास रुपए के अकॉर्डिंग पे करना पड़ेगा और इस एक्स माइनस वन घंटे के लिए मुझे दस रुपए पर किलोमीटर के अकॉर्डिंग पे करना होगा। तो हमारा टोटल चार्ज कितना होगा? टोटल चार्ज को हम वाई से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। पचास रुपए तो किसके लिए? फर्स्ट किलोमीटर के लिए, और दस रुपए किसके लिए? बाकी के एक्स माइनस वन आवर्स के लिए। मतलब हमारी जो इक्वेशन बनेगी वो इस तरह से बनेगी कि fifty into one, one for, uh, first hour and ten into x minus one, x minus one is remaining x minus one hours. तो यहाँ से जो इक्वेशन होगी वो होगी y equals to fifty plus ten x minus ten means ten x plus forty. तो यहाँ पर y रिप्रेजेंट कर रहा है चार्जेस को और x जो रिप्रेजेंट कर रहा है वो रिप्रेजेंट कर रहा है टाइम को, यानी चार्जेस x के रेस्पेक्ट में किस तरह से इंक्रीज होंगे, y equals to tan x plus forty से। अगर मुझे, अ, यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ, x की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज पुट करता जाऊंगा, उसके रेस्पेक्ट में मुझे चार्जेस मिलते जाएंगे। जैसे अगर मान लो मुझे दो घंटे का चार्ज निकालना है तो x की जगह मैं टू पुट करूंगा, ten into two two twenty plus forty sixty हो जाएगा। अगर मुझे तीन घंटे का निकालना है तो x की जगह तीन घंटे पुट करूंगा। अब मैं अगर क्वेश्चन में पढ़ूँ तो मुझे कितना निकालना है, एट आवर्स का charge. If x equal to eight, मतलब अगर मैंने हमारी कार को आठ घंटों के लिए पार्क किया है तो कितना चार्ज होगा, तो x equal to eight हो गया, यानी y equals to क्या होगा, ten into eight plus forty means eighty plus forty, it means one twenty rupees. यानी उस कार के चार्ज, अ, पार्किंग का चार्ज कितना होगा, एक सौ बीस रुपये का for eight hours. Next question पर आते हैं। Question is the LINEAR EQUATION that converts, that converts Fahrenheit मतलब F to Celsius यानी C is given by the relation C equal to 5F minus 160 upon 9। मतलब आपको एक इक्वेशन दे रखी है फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में चेंज करना। आपने छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा कि टेम्परेचर की दो यूनिट्स होती थी, फ़ारेनहाइट और सेल्सियस। तो फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में किस तरह से कन्वर्ट किया जाता था, C equal to five F minus one sixty upon N करके। अब जो क्वेश्चन है वो ये है, first is if the temperature If the temperature is 86 degree Fahrenheit, then what is the temperature? What is the temperature in Celsius? Second question is, if the temperature is 35 degree centigrade, then what is the temperature in Celsius? And इसी में हमने थर्ड क्वेश्चन और पूछा है। थर्ड क्वेश्चन है आपके पास, if the temperature is 0 degree centigrade, if the temperature is 0 degree centigrade, then what is the temperature in Fahrenheit? और इसी के साथ में and if the temperature is 0 degree Fahrenheit, then what is the temperature in degree centigrade? And fourth is, what is the numerical value of the temperature which is same in both the scales? एक बार क्वेश्चंस को वापस से, अ, समझा रहा हूँ कि क्या बोला है क्वेश्चन के अंदर, क्या फाइंड करना है, वापस से देखते हैं। अ, हमें क्या दिया हुआ है, फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में किस तरह से चेंज किया जाता है उसका इक्वेशन दिया हुआ है। हमसे चार क्वेश्चन पूछे गए हैं कि अगर टेम्परेचर फ़ारेनहाइट डिग्री में eighty six, 86 डिग्री फ़ारेनहाइट है तो सेल्सियस में कितना होगा, अगर सेल्सियस में 35 डिग्री सेंटीग्रेड है तो फ़ारेनहाइट में कितना होगा, अगर टेम्परेचर 0 डिग्री सेंटीग्रेड है तो फ़ारेनहाइट में कितना, और अगर फ़ारेनहाइट में 0 डिग्री फ़ारेनहाइट है तो सेल्सियस में कितना। और एक लास्ट क्वेश्चन ये पूछा है कि अगर दोनों स्केल्स का टेम्परेचर न्यूमेरिकली इक्वल हो, मतलब न्यूमेरिकली, अ, डिग्री सेंटीग्रेड में और डिग्री फ़ारेनहाइट में वैल्यूज इक्वल हो तो वो कितनी वैल्यूज होगी। हम स्टार्ट करते हैं from first question. First is हमसे पूछा है, हमारे पास जो रिलेशन था वो था C equal to five F minus one sixty upon N. हमें एफ की वैल्यू कितनी दे रखी है, 86 डिग्री फ़ारेनहाइट, और मुझे इसको किस में कन्वर्ट करना है, सेल्सियस में। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर F equal to 86 degree put किया, तो C equal to कितना हो जाएगा, five into eighty six minus one sixty upon nine. Five into eighty six is Four thirty minus one sixty upon nine. अगर मैं फोर थर्टी में से वन सिक्सटी को माइनस कर रहा हूँ तो देखते हैं कितना मिलता है, थर्टीन माइनस सिक्स और two seventy by nine, it means thirty degree centigrade. मतलब कि फ़ारेनहाइट स्केल में 86 डिग्री फ़ारेनहाइट किसके इक्वल है, सेल्सियस स्केल के 30 डिग्री सेंटीग्रेड के, यानी कि first answer is 30 degree centigrade. अगर मैं सेकंड आंसर की बात करूं तो हमसे, हमें इस बार सेंटीग्रेड में टेम्परेचर दिया था 35 और हमें निकालना था सेल्सियस, सॉरी ये तो सेल्सियस में दिया हुआ है और हमें निकालना था फ़ारेनहाइट में। It means C equal to दिया हुआ है आपको 35 और आपको निकालना है एफ, तो सी की जगह मैंने पुट कर दिया 35 इक्वल टू 5 इंटू एफ हमें निकालना है माइनस वन सिक्सटी अपॉन नाइन, तो ये 9 तो इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, 35 into nine equal to five F minus one sixty. Nine को अगर मैं 35 से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ यानी ये कितना दे देगा मुझे 315, और माइनस वन सिक्सटी को अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड में लेकर आऊँगा तो प्लस का हो जाएगा, यानी nine, three one five plus one sixty equal to five F. अगर मैं दोनों का सम कर रहा हूँ यानी four seventy five equal to five F, three one five plus one sixty zero, five six one plus one seven and four plus three plus one four. अब मुझे अगर एफ की वैल्यू निकालनी है तो इस पूरी वैल्यू को किससे डिवाइड करना पड़ेगा, 5 से। It means four seventy five upon five कितना दे देगा, 95 डिग्री फ़ारेनहाइट। मतलब अगर टेम्परेचर 35 डिग्री सेंटीग्रेड है तो उसके रेस्पेक्ट में फ़ारेनहाइट कितना होगा, 95 डिग्री फ़ारेनहाइट। ये हमारे दो आंसर्स कंप्लीट हो चुके हैं। हम आते हैं अब इसके थर्ड सॉल्यूशंस पर। थर्ड क्वेश्चन में बोला गया है कि अगर टेम्परेचर 0 डिग्री सेंटीग्रेड है तो उसके रेस्पेक्ट में फ़ारेनहाइट क्या होगा, और अगर टेम्परेचर 0 डिग्री फ़ारेनहाइट है तो सेंटीग्रेड, अ, सेल्सियस में कितना होगा। सबसे पहले मैं आता हूँ फर्स्ट पार्ट पर। इफ 0 डिग्री सेंटीग्रेड मतलब सी की वैल्यू कितनी है, 0, और हमें क्या फाइंड करना है, एफ। और इसके सेकंड पार्ट में हमसे क्या बोला है कि if F equal to 0 then what is the C. Okay, तो पुट करवाते हैं हम वैल्यू। सबसे पहले c इक्वल टू 0 यहाँ पर पुट करना है, टेम्परेचर 0 डिग्री सेंटीग्रेड तो हमें फ़ारेनहाइट में निकालना है, तो c के वैल्यू तो हो गई 0 equal to five F minus one sixty upon nine. ये 9 जाएगा इधर 0 के साथ में, तो 0 के साथ में मल्टीप्लाई होकर 0 दे देगा, यानी 0 equal to five F minus one sixty. अगर मैं वन सिक्सटी को इस तरफ लेकर आता हूँ तो पॉजिटिव हो जाएगा, यानी फाइव एफ कितना हो गया, 160, तो इसके रेस्पेक्ट में F कितना हो गया 32 डिग्री फ़ारेनहाइट। मतलब कि 32 डिग्री फ़ारेनहाइट 0 डिग्री सेंटीग्रेड के क्या होता है, आपस में इक्वल होता है। और अब मैं इसके सेकंड पार्ट पर आता हूँ कि if F equal to 0 है, हमें निकालना है C क्या होगा। F को अगर मैं 0 कर रहा हूँ यहाँ पर तो C is equal to five into zero minus one sixty upon nine, मतलब C की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस के one sixty upon nine degree centigrade. मतलब फ़ारेनहाइट का 0 डिग्री सेल्सियस के minus one sixty upon nine degree के इक्वल होता है। ये हमारा थर्ड क्वेश्चन का आंसर है। लास्ट इज फोर्थ क्वेश्चन, ये है आपका what is the numerical value, what is the numerical value of temperature in, uh, which is same in both the scales. मतलब मुझे ऐसी वैल्यू फाइंड करनी है जो कि फ़ारेनहाइट में और सेल्सियस में दोनों स्केल्स में क्या हो, आपस में इक्वल हो, वो क्या न्यूमेरिकल वैल्यू होगी। uh, हम आते हैं इसके सॉल्यूशन पर। हमें ये बोला गया है कि, अ, फ़ारेनहाइट का F और डिग्री सेल्सियस का C दोनों आपस में इक्वल है किसी न्यूमेरिकल वैल्यू। गिवन क्या है, F इक्वल टू C, मैंने मान लिया किसके इक्वल, तो एक्स के इक्वल है, मतलब इनकी न्यूमेरिकल वैल्यू को मैंने कितना ले लिया, एक्स। इस इक्वेशन में मैं एफ और सी की जगह दोनों जगह क्या पुट कर रहा हूँ, एक्स, तो क्या मिलेगा, x equal to five into x minus one sixty upon nine. Nine को इधर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो nine x equal to five x minus one sixty, और अगर मैं फाइव एक्स को लेफ्ट हैंड साइड में लेके जाता हूँ तो nine x minus five x equal to minus का one sixty, it means four x equal to minus one sixty, तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, माइनस का वन फोर्टी डिग्री। माइनस का वन फोर्टी का मतलब क्या हुआ कि अगर मैं टेम्परेचर को माइनस फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड ले रहा हूं तो फ़ारेनहाइट भी कितना आ रहा है, माइनस का फोर्टी डिग्री फ़ारेनहाइट, यानी कि सेल्सियस स्केल में forty degree centigrade forty degree Fahrenheit के क्या होता है, आपस में इक्वल होता है with negative. Minus forty degree centigrade किसके इक्वल होता है, माइनस फोर्टी डिग्री फ़ारेनहाइट के। आप चाहो तो क्रॉस चेक कर सकते हो, फाइव इंटू एफ पुट करोगे माइनस का one two hundred plus minus three sixty upon nine करोगे, वापस से कितना दे देगा, माइनस का फोर्टी। मतलब दोनों स्केल्स में माइनस फोर्टी डिग्री की वैल्यू आपस में क्या होती है, इक्वल होती है। तो ये आज हमने क्या स्टडी करा है कि हमने लीनियर इक्वेशंस के सॉल्यूशंस क्या होते हैं, किस तरह से उन इक्वेशंस को सॉल्व किया जाता है, व्हाट, uh, एक्स की कैसे वैल्यूज निकाली जाती है, कितनी वैल्यूज होती है जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करती है। नेक्स्ट क्लास में हम ये पढ़ेंगे कि, अ, इस सॉल्यूशंस को रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है ग्राफ के ऊपर, कि अगर मैं एक आपको एक इक्वेशन दे देता हूँ LINEAR EQUATION, तो उसका ग्राफ क्या होगा जो कि हम ग्राफ पेपर पर रिप्रेजेंट करेगा। आप थोड़ा सा मैंने हिंट दिया है कि स्ट्रेट लाइन होगी, तो स्ट्रेट लाइन किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं वो हम देखेंगे। Thank you very much.